2066 साल मा प्रधान मंत्री को रूप मा साड़े एक बर्ष मुलुक को नेत्रितो सम्हाले का नेक अपा एक गिर्थ समाजबादी का देच्य माधब कुमार नेपाल दोसरो पटक प्रधान मंत्री बढ़ने दाव मा छन। सत्तारूट गडवन्दन को सहमती अनुसार प्रचंड पछे उनले प्रधान मंत्री का रूप मा मुलुक को नेत्रितो सम्हालने छन। सत्ता गडवन्दन को सहमती अनुसार नेपाल ले लगबग एक बर्ष प्रधान मंत्री को कारेकाल बितावने छन। सत्ता गडवंदन मा अबद्ध दल का नेता हरू अब नेपाल ने प्रधानमंत्री हुने बताईरो है का छन। उनको पाटी एक गिकर्त समाजबादी का नेता तथा सामसद सिर्भादर कुमर ले सहमती अनुसार प्रचंड ले दुई बर्षको कारेकाल शक्काय पछी नेपाल लाई सत्ता अस्तांत्रान गरने खुलाशा गरे का छन। प्रचंड उन्हें, देवा उन्हें अन। प्रचंड ने पाल प्रधानमंत्री हुने रोगे का छन। नेपाली कांग्रेश का नेता विमेलेंद्र निधिपनी प्रचंड पचे माधप नेपाल नहीं प्रधान मंत्री बन्ने बताऊं छन। तेसपची द्योजार सौराशी साल को चुनाप गरावने गरी कांग्रेश सभापती सिर्भादुर द्योबाले प्रधान मंत्री को नेत्रोयतो सम्हालने उनको भनाई छा। तेसका अरका नेता तथा निभर्तमान महामंत्री ससांग कोईरालाले पनी सहमती जनाए का छन। तो यह लावा संचत निग्रान के पिउदी कोईर्ट निभर्तमान मंत्री कोईराले पनी सांग्रेश नेपाली कांग्रेश स्पाट्टी निभर्तमान मंत्री को राजितिक् में तिकता पंता छा माधर साथी रखा चाहिए अन्य चुनाओ पाछी सेगेंद फेज माधर नेपाल प्रधान मंत्री हुने रत्यस पाछी द्योबाले चुनाबी सरकार को नेत्री तोगर्ने गरी भायको शहमती कारिन हुने दावी गरी रहाई का बेला प्रचंड पछी प्रधान मंत्री बन्ना नेपाल का लागी समिधान बादा कुने राजनेतिक ब्रितमा चर्चा चले कुछ नेपाल को समिधान अनुषार अहिले धारा चहेतर दुई को सरकार छ, प्रधान मंत्री प्रचंडले राजनामा दिये पची चहेतर तिन को सरकार बनाऊनु पर्णे हुन छ तियो भनेको समसत को सबेभन्दा ठूलो दलको संग्षदिय दलको नेता कोई साबले दियोबा प्रधान मंत्री बन्ने छन बागबंडामा गडबंदन दलका नेताई मांदार देखिये दियोबापची नेपाल लाई प्रधान मंत्री बनाउना खोजिये पनी समय धानी किसाब लेत्तिती सहजुने देखि दैना गलोबल टेलिविजन का लागी कईलास कठायत काठ मांडव